उडिशा के बालासोर जिले में शुक्रवार दो जून शाम तीन ट्रेने आपस में टकरा गई जिसकी वज़े से बिशन हाथसा हो गया इस ट्रेन अक्सिडेंट में 280 लोगों की मौत हो गई है वही 900 लोग बुरी तरे गायल भी हो गई उडिशा ट्रेन हाथसे ने सभी की आख के नम कर दी हैं इसी बीच अभी नीता सोनु सुथ एक बार फिर मसीहा बन कर लोगों की मदद के लिए आ गया हैं सोनु सुथ का कुरोना काल से जरूरत मन लोगों की मदद करने का सिलसिला अब तत जारी हैं सोनु ने संकल पिया है कि वो पेडित परिवारों की जिन्दगी इसके लिए सोनू ने एक हेलपलाइन की शुरुवात भी की हैं जिस से लोग आसानी से उनकी टीम से संपर्क कर मदद की गुवार लगा सकते हैं सोनू मदद करने के लिए लोगों के लिए 9967-567520 ये नमबर बताया है जुसके द्वारा SMS से उनकी टीम से संपर्क कर सकते हैं और जुड़ सकते हैं SMS पाकर उनकी टीम तुरंधी रिप्लाई कर अक्शन मोड में आएगी मदद का हाथ आगे करेगी ताकि वो अपनी खुशाल जिन्दगी की और दुबारा करवट ले सके सोनू इस पहल से पूरा प्रयास कर रहे है कि प्रभावित व्यक्तियों को अधिक से अधिक मदद मिले उनका लक्ष केवल लोगों को एक आशा की किरन और उनके चेहरों पर मुस्कान लाना ही है तो क्यों न हम भी सोनू की इस पहल में उनका साथ दे और उडिशा ट्रेन हा से में प्रभावित लोगों की दुआओ का कारण बने